Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 का Admit Card डाउनलोड करने के बाद में स्टूडेंट को काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी, क्योंकि किसी किसी के Admit Card में फ़ोटो और सिग्नेचर नहीं आ रहे थे, किसी के Admit Card में प्रिंट का ऑप्शन नहीं आ रहा था, यानी प्रिंट पर जैसे ही वो क्लिक कर रहे थे वो प्रिंट नहीं हो पा रहा था। तो इस प्रकार की जो प्रॉब्लम आ रही थी वो NTA ने अभी सॉल्व कर दी है। जिन कैंडिडेट्स का पहले जिन्होंने डाउनलोड किया था Admit Card, उसमें फ़ोटो और सिग्नेचर नहीं आ रहा था, वो री डाउनलोड कर लें, अभी उनके Admit Card में फ़ोटो और सिग्नेचर आ जाएगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि टेम्परेरी फाइल्स सिस्टम की होती हैं, उस टेम्परेरी फाइल्स में अगर पहले एक बार आपने डाउनलोड कर लिया और उसमें फ़ोटो और सिग्नेचर नहीं आ रहा है, तो दोबारा आप जितनी भी बार उस टेम्परेरी फाइल को क्लियर नहीं करेंगे, दोबारा जितनी भी बार निकालेंगे उस सिस्टम से, तो उसमें सेम ही Admit Card दिखाएगा। तो अगर किसी के अभी भी ये प्रॉब्लम आ रही है, अब री डाउनलोड करेंगे फिर भी फोटो और सिग्नेचर नहीं आ रहा है, तो अपने सिस्टम की जो टेम्परेरी फाइल्स हैं वो एक बार आप क्लियर करके फिर दोबारा से आप, अ, डाउनलोड करें। अदरवाइज किसी दूसरे सिस्टम से डाउनलोड करें तो ये प्रॉब्लम, अ, सॉल्व हो जाएगी। और बाकी जिनका डिफ़ॉल्ट ही नहीं आ रहा था, जिनका फोटो और सिग्नेचर पहले से ही नहीं आ रहा था, था ही नहीं Admit Card में, वो NTA ने डाल दिया है, वो प्रॉब्लम NTA ने दूर कर दी है। तो जिन कैंडिडेट्स ने Admit Card डाउनलोड किया है, फोटो और सिग्नेचर उसमें नहीं है, तो वो री डाउनलोड कर लें, उनमें फोटो और सिग्नेचर आ जाएँगे। अब किसी किसी कैंडिडेट की प्रॉब्लम ये भी आ रही है कि प्रिंट का ऑप्शन तो आ रहा है, Admit Card पूरा डाउनलोड हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन प्रिंट के ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो प्रिंट नहीं हो पा रहा है। तो ये प्रॉब्लम ब्राउजर के कारण होती है। अगर आप क्रोम यूज कर रहे हैं तो मोजिला में कर सकते हैं, एक्सप्लोरर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से दूसरा ब्राउजर यूज कर लें, दूसरे डिवाइस में आप, अ, डाउनलोड कर लें, हो जाएगा। वो प्रॉब्लम कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, वो आपके सिस्टम की प्रॉब्लम है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, इसमें परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी आपको लग रहा है कि आपका किसी भी कंडीशन में Admit Card डाउनलोड नहीं हो रहा है या फिर उसमें कोई कमी है, तो आप NTA को मेल कर दें। मेल एड्रेस दिया हुआ है, कॉन्टैक्ट अस में भी मेल एड्रेस दिया हुआ है, तो आप NTA को मेल कर सकते हैं। उसमें ऐसी अगर प्रॉब्लम आती है प्रिंट की, या फिर, अ, इसके बाद में आपका री डाउनलोड करने के बाद भी फोटो सिग्नेचर नहीं आ रहा है, आपने काफ़ी सारे डिवाइस में, अ, इसको डाउनलोड करने की कोशिश भी की फिर भी नहीं हो रहा है, तो NTA को फिर से आप एक बार मेल करें अपने रजिस्टर्ड मेल आईडी से। तो ये जानकारी थी जो Admit Card में डाउनलोड के दौरान हो रही परेशानियों को कैसे दूर किया जाए उसके बारे में। मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।